देखिए आपके सामने दिल्ली का मॉडल दिखाया जाता है, बड़े बड़े विग्यापनों पे और आपके पास लोग आकर प्रचार करते हैं कि दिल्ली का मॉडल देखिए, दिल्ली की सरकार देखिए, मत भूलिये मेरे भाईयों और बहनों, एक बार पहले एक ऐसे मॉडल का प्रचार हुआ था, 2014 में जब भाजबपा की केमरे आपके सामने आज प्रचार हो रहा है, बड़े बड़े विग्यापन थे, इतना विकास हुआ है गुजरात में, बिदनस आसान हो गया है, गरीब नहीं है, सब अमीर हो रहे हैं, सब खुशाल है, किसान खुशाल है, र जोजगार घटे, आपको एक ऐसी सरकार मिली जिसने कुछानों को कुचल डाला, एक ऐसी सरकार मिली जिसने शिक्षा, सेहत के कोई संस्थान नहीं बनाए, और दिल्ली की असलियत भी अलग नहीं है, जो आम आदमी पार्टी है, वो उभरी कहां से है, वो उभरी यी RSS से है आम आदमी पार्टी के नेता खुद कहते हैं, कि हम भाजप्पा से बड़े भाजप्पा हैं, दिल्ली में सेहत संस्थान, शिक्षा के संस्थान के नाम में कुछ नहीं है, आपको बताया जाता है कि बड़िया बड़िया स्कूल बने हैं, जड़ा आईए दिल्ली आके तो आज का जो महौल है आज जो आप परिस्थितियां देख रहे हैं इसमें आपको जो राजनेतिक दल है जो नेता है इनकी असलियत पहचानने की बहुत ही महत्वपून जरूरत है जब तक आप असलियत नहीं पहचानेंगे तब तक आप सही निर्ने नहीं ले सकते हैं यह है कि उस सरकार में कुछ खामिया से कहीं रास्ते में भटक गए वो सरकार पंजाब से चलनी बंद हो गई वो सरकार दिल्ली से चलनी लगी और दिल्ली में भी कॉंग्रेस पार्टी से नहीं लेकिन भाजप्पा और भाजप्पा की सरकार द्वारा चल रहे हैं वो जो के सामने लानी हम आपकी आवास तुन रहे हैं हम जान रहे थे कि कुछ fight हो रहा है इसको ठीक करने के लिए कि नई राज़नीति आपके सामने आई कि उस नई राज नीइती में आपको एक ऐसे इंसान एक-एस सक्ष मिले चरनदीरसिंग्व चन्नी जी जो आप आप में से उबरे जो आप की तरह हैं जिनों ने आपके लिए सौ और देड़ सौ दिनों में ही इतना कुछ कर दाना क्योंकि वो आप किसकी समझते हैं कि पंजाब की सरकार पंजाब से चलनी चाहिए ज़र आप आम आदमी की सरकार तो देखें वो सरकार जो आज भी जितने भी आप विग्यापन देखते हैं उसमें किसका चहरा दिखता है केजरिवाल जी का चहरा दिखता है एक ही नेता का चहरा दिखता है क्यों, क्योंकि अग सरकार बनेगी यहां तो वहां से चलेगी, कोई फरक नहीं होगा किसी भाजप्पा की सरकार में और इन में, ये भी दिल्ली से ही चलाई जाएगी, आपके लिए नहीं चलेगी, आपको बताया जाता है कि बहुत उपलब्दियां इस सरकार की, लेकिन कोव किसान के करदे माफ़ू के आकड़ों में गौटाले थे, हर तरह से, हर तरफ से जब आप देखें, तो वहां की सरकार विफल हुई है, क्या आप ऐसी सरकार अपने पंजाब में भी चाहते हैं, या आप एक ऐसी सरकार चाहते हैं, जो अपनी गलतियों को समझते हुए, लेक किसान के करदे माफ हुए, पंद्रह सो क्रोड के बिल माफ हुए, बिजली के बिल माफ हुए, किसानों को मुफ्त बिजली दी जा रही है, बिजली का रेट तीन रुपए यूनिट किया गया, और योगिक बिजली का रेट पाच रुपए यूनिट किया जा रहा है, पानी क साथ सो क्रोड के बिजली बिल माफ किये गोशालाओं में बिजली बिल माफ किये पेट्रोड दीजल के दान प्रटा लेगे तारती लाग को कुछ्ट्रक्शन के चुमिक हैं उन्हें प्रतिमा दलित और पिछले वर्ग के साथ क्रोड के कर्दे माफ हुए दलित वर्ग के परिवारों को दो सो यूनिट विजली माफ की गई रसोहिया बहनों का मान दे तीन हजार रुपए प्रतिमा बढ़ायक तक बढ़ाया गया और बारा महीनों तक वेतन देना शुरू किया है 33 प्रतिशत सरकारी नौकरियों में महिलाओं के लिए ये सरकार आरक्शन देना चाहती है महिलाओं को बस यात्रा मुफ्त देना चाहती है पंचायतों में महिलाओं के लिए 50% आरक्षन देना चाहती है जब दुबारा से आएगी कुछ वादे कर रहे हैं चन्नी जी और उनकी सरकार आपके सामने आकर ये वादे में दोहराना चाहती हूँ क्योंकि आप ध्यान से सुनिये पहला फैसला ये करना चाहते हैं कि एक लाख रोजगार बनाए जाएं महिलाओं को प्रतीमा 1100 रुपे दिये जाएं ताकि उनका कुछ सपोर्ट हो जो ग्रिहस्त महिलाएं उनको जरूरत मन्द परिवारों को हर साल फ्री में एक कैस का सिलिंडर नहीं लेकिन आठ कैस के सिलिंडर देना चाहते हैं सरकारी अस्पताल में 20 लाग तक मुफ्त इलाज करवाएंगे राज रोजगार योजना के तहत पंजाब में के सभी निवासियों को सौ दिन का रोजगार का गैरंटी दिया जाएगा आंगनवारी की बेहनों को 10,000 रोपे प्रतिमाह दिया जाएगा सरकारी स्कूलों की लड़कियों को स्मार्ट फोन और लैप्टॉप दिया जाएगा तो ये सरकार जो इतना सारा कुछ करना चाहती है ये सिर्फ चुनाओ के समय आपको इन कहने के लिए नहीं आई है इनका दिल आपके लिए धड़कता है सच्चाई ये है कि चाए भाजप्पा की नीतिया हो या दिली में आम आदमी पार्टी की नीतिया हो इससे पबलिक की कोई भलाई नहीं हो रही है इससे आपका विकास नहीं हो रहा है आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं आप अपने बच्चों को बढ़ा करते हैं मेहनत की कमाई से, खोन पसीने से आप किसान हैं, आप मज़दूरी करते हैं आप छोटे छोटे कारोबार खोलते हैं छोटे बिजनस हैं आपके उनकी मदद के लिए एक सरकार चाहिए एक ऐसी सरकार जो आपके छोटे बिजनसों को आपके छोटे दुकानों को मजबूत बनाएं आपने जितने संकट देखे हैं, कोविड के समय, लॉकडाउन के समय, बेरुजगारी की वज़े से उनको दूर करने का काम करें, तो हम आपको एक ऐसी सरकार देना चाहते हैं, और मैं आप सबसे आगरे करना चाहती हूँ, कि जब आप वोट करने जाएंगे, तो जो आपके न काम करेंगे, जो दिन रात आपके लिए काम करेंगे, कर रहे हैं, मैं अपने अनुभव से आपको बता सकती हूँ, चन्नी जी का अभी फोन नहीं नहीं मिलता, फोलते हैं, तीन बजे सुबह आया था, मैं छे बजे सुबह चले गए, सुबह से शाम तक, सुबह होने तक कि तीन तीन चार बजे एक तक आपके लिए काम हो रहा है, उनको एक मौका दीजिए, आपके हित के लिए एक सरकार बनाने का, एक मौका दीजिए पंजाब को फिर से मजबूत बनाने का, उस पंजाबियत को, जिस पर आप सब का गर्व है, हम सब का गर्व है, उसी को भार क के मजबूत बनाने का यही मैं आगरे आपसे करना चाहती हूं आपने बहुत ध्यान से मेरी बाते सुने इसके लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद जय हिंद कि जय पंजाब और सच्रीकाल धन्यवाद मैं हुन बेंती करना चाना साथे साफ का मंतरी श्री उपिंदर शर्मा जी ओ ताड़ा सा रहा ना और अपने महबूब नेता श्री मधी प्रिंका गांधी जीदा तानवाद करने श्री उपिंदर शर्मा जी पर्माद्रिय प्रियंका जी अवन गोल जी अजेपाल संग्छंदू जी श्री मधी करनकोर ब्राड श्री श्री जिंदर शिंदर शिंग बिटू साड़े जिलादे परदान दर्शन सिंग तिल्वां जी ओ सहोता जी सितकार योग साथियो मैं खड़ा हुए हैं प्रियंका जी तानवाद करने प्रियंका जी थोड़ाई की किदम सिर्मत है वोस्ट वेलकम भी दोस्तों पंड़त देरू तो लेके शिरी मती इंदरा गांदी उनना दी महान कुर्बानी फिर शिर डे लेट यंग प्राइम मिनिस्टर शीर रजीव गांदी उनना दी सिरे पिर अंदूं दूरविच महान कुर्बानी उस नों सलाम कर दे हुए इस फिर का प्रस्त मकोटे दे खिलाफ जो लड़ाई माई चले तो अनु साब नों नाड़ लेके लड़ाई लड़ रेस डिक्टेटोरियल रजीम दे खिलाफ मैं प्रियंका जी तो अड़ा और राहो जीदा तो अड़ा इस थे आउन ते वशेश तो औरते चानवाद कर द झाल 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 झाल